दोस्तों ये धान के खेत की तैयारी हो रही है और आप लोग देख सकते हैं कि गाउं में किसान कितनी मेहनत करके धान उगाते हैं जिसे शहरों में यहां से चावल भीजा जाता है क्या ही खुबसूरत द्रिश्य है ये देखने भी ये बहुत अच्छा लगता है कि महनत यहां बहुत है कि शान बहुत महनत करते हैं खेत में अनुगाने के लिए देखो आप लूग कैसे ये खेत तयार किया जा रहा है वुरा पानी सीज के पिस ट्रिक्तर से काम किया जा रहा है पिर चर्यां ओकार हो पीणे अलग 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 लगाया जाता है मैं हो और ये बारिश की सीजन में होता है किूंकि इसको पानी की बहुत जादा जरूरत होती है यह यह तरीके से एड़ को पानी बहुत व्यात मातरह में मिल जाता है जिसकी वज़र से हंपै की कोई कमी नहीं होती है और एक अच्छी बार्सत तयार हो जाती है लेस मानलो बारिस कम होती है तो ये टुवल से सीच दिया जाता है चावल को पानी की बहुत जरूरत होती है पानी में इगी होता है और ये आम का बाग है पीछे पानी में इगी होता है पानी में इगी होता है क्या सुन्दर दिरिष है ये गाहों का जीवन है बहुत महनत का स्लो होते हैं गाहों के ये देखो बारिष का सीजन हुआ पड़ा है लगातार बारिष होती रहती है यहां पर पाफी लंबा क्येक है ट्रैक्टर को बहुत लंबा राउंड लगाना पड़ रहा है बारिष है